नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि C S C M T S यानी कि हवलदार की जो वैकेंसी आई हुई है वो किस प्रकार से हम फिलअप कर सकते हैं। योग्यता इसमें दसवीं पास है। तो चलिए सरकारी रिजल्ट पर आते हैं या फिर S S C N I C dot dot in पर आ जाएंगे ऑफिशियल साइट पर। न्यू यूजर पर आप क्लिक करेंगे। न्यू यूजर पर क्लिक करने के बाद में देखिए आपके सामने आ जाता है कि आपके पास आधार कार्ड है। यहाँ पर आप अपना आधार नंबर डालेंगे। इसमें डबल डबल डालना होता है फ्रेंड्स। यहाँ पर आधार नंबर डालेंगे, नीचे वेरीफाई करेंगे तो नीचे आप अपना आधार नंबर वेरीफाई करेंगे और नीचे आपका आ जाता है टाइप। अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो इसमें अदर भी डॉक्यूमेंट्स आप लगा सकते हैं, वोटर कार्ड इत्यादि। तो यहाँ पर नो करेंगे, नीचे ऑप्शन आपका ओपन हो जाएगा कि आपका जो ये है। तो इस प्रकार से फ्रेंड्स आप अपना यहाँ पर नाम एंटर करेंगे और वेरीफाई नाम एंटर करेंगे। फादर नेम यहाँ पर आप डालेंगे और फ्रेंड्स अपना वेरीफाई फादर नेम करेंगे। मदर नेम भी इसी प्रकार से डाल देंगे। यहाँ पर वेरीफाई मदर नेम, जन्म तिथि भी वेरीफाई करनी होगी, दो दो बार आपको यहाँ पर डालना होता है। उसके बाद में एग्जामिनेशन बोर्ड कौन सा है, तो जैसे कि हमारा यूपी बोर्ड है, यहाँ पर हम यूपी बोर्ड सेलेक्ट कर देते हैं। आप अपने हिसाब से जिस बोर्ड से आपने हाई स्कूल किया है वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे। रोल नंबर हाई स्कूल का एंटर करेंगे और हाई स्कूल के हिसाब से ही इसमें अपना नाम पता इत्यादि आप सब कुछ लिखेंगे। कौन से सन में आपने पासिंग किया है हाई स्कूल, वो आप यहाँ पर यहाँ पर एंटर कर देंगे उसका सन। और उसके बाद में आप मेल हैं फीमेल हैं वो आप अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेंगे। कंफर्म आप देखें इस प्रकार से यहाँ पर कर पाएंगे फ्रेंड्स। स्टेप बाय स्टेप आपको जानकारी बताएंगे, आपका फॉर्म रिजेक्ट नहीं होएगा इस तरीके से अगर आप करते हैं तो। तो फ्रेंड्स आपका लेवल जो है हाईएस्ट क्वालिफिकेशन क्या है, आपने इंटर कर रखा है, उससे डिग्री बीए इत्यादि कर रखा है तो वो आप डाल सकते हैं। फिर यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालेंगे, वेरीफाई मोबाइल नंबर करेंगे और नीचे आपको स्टेट सेलेक्ट करना होता है अपना, जैसे कि हमने यहाँ पर कर दिया, डिटेल फिल कर दिए, ओके करेंगे, कंफर्म करेंगे। यहाँ पर आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो चुका है। चौदह दिन तक अगर आप इसे आगे प्रोसेस नहीं करते हैं तो डीएक्टिवेट यानी कि डिलीट हो जाता है। तो इसको हम अभी करेंगे, देखिए यहाँ पर हम ओके करेंगे, आपका रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर एसएससी का मिल चुका है। अब यहाँ पर हम कॉपी कर लेंगे इसको और ओके करेंगे। ओके करने के बाद में देखिए वही आपको को जो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर मिला है वो रजिस्ट्रेशन नंबर आपको यहाँ पर एंटर करना है। ओटीपी आपके जो पासवर्ड होता है वो आपके मोबाइल पर पहुँच जाएगा जो आपने एंटर किया था। वहाँ पर ओल्ड पासवर्ड आप डालेंगे, ओटीपी चार अंकों का आता है, जो पासवर्ड भी वही होता है। तो यहाँ पर एंटर करेंगे, अपनी मर्जी से अपने हिसाब का यहाँ पर पासवर्ड बना लेंगे। जैसे कि आप एक स्पेशल कैरेक्टर भी होना चाहिए और नाम अपना लिख सकते हैं। तो इस प्रकार से आप अपना पासवर्ड बना लेंगे। पासवर्ड बनाने के बाद में फ्रेंड्स वही रजिस्ट्रेशन नंबर एंटर करेंगे, अपना पासवर्ड एंटर करेंगे, कैप्चा एंटर करेंगे और इसको आप लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन करने के बाद में फ्रेंड्स आपके सामने देखिए अगला प्रोसेस हो जाता है। इस प्रकार से फॉर्म आ जाता है। आप अपनी जानकारी चेक करेंगे, आपने सही भरी है, आप अपनी कैटेगरी यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे और सिटीजन अगर आप इंडिया से हैं तो सिटीजन ऑफ इंडिया सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर आइडेंटिफिकेशन मार्क मांगता है कि आपके चेहरे पर कोई ते-, तिल वगैरह इत्यादि है तो वो आप एंटर लिखेंगे यहाँ पर, जैसे कि एमोल ऑन फेस लिख सकते हैं। आप अपना एड्रेस एंटर करेंगे, अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेंगे और पिन कोड यहाँ पर एंटर कर देंगे चौबीस सड़सठ, जैसे कि जो भी आपका है वो। अगर आपका परमानेंट एड्रेस और सेम एड्रेस है तो आप यस पर क्लिक करेंगे, अदरवाइज अगर आप दो जगह रहते हैं अपने आधार कार्ड में डॉक्यूमेंट्स में अलग है तो यहाँ पर इस प्रकार से अलग अलग।
फ्रेंड्स यहाँ पर आप नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आई आई एक्सेप्ट का टर्म्स एंड कंडीशन आ जाता है। फाइनल सबमिट पर आप क्लिक करेंगे, आपके उसी मोबाइल नंबर पर फिर से एक ओ भेजा गया है, वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे, कैप्चा फिल करेंगे और सबमिट पर आप क्लिक कर देंगे। क्लिक करते ही आपके सामने रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली आपकी प्रोफाइल बन चुकी है। लेटेस्ट नोटिफिकेशन पर क्लिक करेंगे और जैसे कि मल्टीटास्किंग हवलदार चल रही है तो अप्लाई पर यहाँ पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद में वो आपकी डिटेल सब कुछ खुली हुई मिलेगी और यहाँ पर आप अपने सेंटर चूज़ कर लेंगे। जैसा कि हम यहाँ पर सेंटर चूज़ कर देते हैं, आप अपने हिसाब से सेंटर चूज़ कर लीजिएगा। और एग्जामिनेशन बेस आप हिंदी रखना चाहते हैं, इंग्लिश, वैसे हिंदी मीडियम वालों को हिंदी ही रखना चाहिए। तो यहाँ पर अदरवाइज़ आप ऑप्शन को नो करेंगे। अगर आप एज में छूट चाहते हैं तो आप यस करेंगे। जैसे कि अगर S C S T candidate हैं या फिर अदर हैं तो उसमें आप यस करेंगे, अदरवाइज़ यहाँ पर नो करेंगे। अब नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद में देखिए आपको जो है स्टेट वाइज जो पोस्ट है वो सेलेक्ट करनी होंगी। तो यहाँ पर इनके आगे इनके कोड लिखे हुए हैं, आप नीचे देख सकते हैं, ये कोड आपको भरने होंगे। जैसे कि आप जिस राज्य में अपनी पोस्ट चाहते हैं तो वो यहाँ पर आपको उस पोस्ट के आगे का कोड आपको एंटर कर देना है। तो यहाँ पर हम देखिए इस प्रकार से कोड एंटर कर रहे हैं। अब जब आपने कोड एंटर कर लिए हैं और आप नहीं करना चाहते हैं तो यहाँ पर देखिए एक्स का ऑप्शन, यहाँ पर आप एक्स दबा देंगे और एंटर करेंगे तो आपके ये सारे बॉक्स जो हैं ऑटो फिल हो जाएंगे एक्स एक्स करके। और नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर हाईएस्ट जो आपकी क्वालिफिकेशन है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि आपने इंटर इत्यादि जो भी किया है तो हाईएस्ट क्वालिफिकेशन अपनी सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद में नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे तो देखिए हमने ये हाईएस्ट क्वालिफिकेशन सेलेक्ट कर दिया। यहाँ पर हाई स्कूल स्टैंडर्ड रहेगा और पास यहाँ पर क्लिक करेंगे और तो ले लेगा डाटा। आपको केवल यहाँ पर परसेंटेज डालनी होंगी जो भी आपकी हाई स्कूल में आई हैं। तो यहाँ पर आप हाई स्कूल की परसेंटेज, अगर आप सीबीएसई बोर्ड से हैं तो सीजीएफ पे यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, सीबीएसई बोर्ड आपको सेलेक्ट करना होता है। तो यहाँ पर इस प्रकार से आप ये देखिए आगे लिखा हुआ है do you have want make your personal information available इत्यादि। तो यहाँ पर आप डीईसी को अगर डिटेल देना चाहते हैं तो हम यहाँ पर नहीं देना चाहते तो हम नो कर देंगे। नो करने के बाद में नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद में देखिए 20 से 50 केबी के साइज़ का आपका फ़ोटो यहाँ पर लगता है। तो यहाँ पर आप फ़ोटो इस पर एंटर कर देंगे और फ़ोटो पे डेट मेंशन होनी चाहिए, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं।
फ़ोटो पर फ्रेंड्स
तो डेट आपकी मेंशन होनी चाहिए डीओपी करके, जैसे कि आप फ़ोटो में देख सकते हैं। और यहाँ पर सिग्नेचर आप वेरीफाई करेंगे और सबमिट पर क्लिक करेंगे। देखिए यहाँ पर हमारा प्रिंट तैयार हो चुका है। सबमिट करते ही आप यहाँ पर प्रिंट कर सकते हैं। सभी कैंडिडेट की जो लेडीज़ हैं और एस सी एस टी हैं उनकी फ़ीस माफ़ होती है। तो इस प्रकार से फ़ोटो पे डेट इस प्रकार से मेंशन करनी है। अगर वीडियो पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर करें।